Hello everyone, welcome back to our channel. तो इस वीडियो में हम UPSSSC PET का जो एग्जाम हुआ है 2022 में उसका पूरा एनालिसिस करेंगे, उसका कितना कट ऑफ जाने वाला है इस बार वो सब देखेंगे इसमें। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब देखते हैं तो ये जो हमारा UPSSSC PET का एग्ज़ाम होता है वो 15 अक्टूबर और 16 अक्टूबर को होता है, दो दो शिफ्टों में। तो 15 अक्टूबर को होता है शिफ्ट वन शिफ्ट टू में, उसके बाद 16 अक्टूबर को भी होता है दो शिफ्ट में। अब यहाँ पे देख लेंगे कि फॉर्म कितने पड़े थे, तो 37 लाख फॉर्म पड़े थे इसमें, 37 लाख फॉर्म पड़े थे। और इसमें उपस्थित बच्चे कितने प्रेजेंट थे, तो 24 लाख बच्चे प्रेजेंट थे इसमें। और अब्सेंट देख लेंगे तो 13 लाख बच्चे अब्सेंट थे इस एग्जाम में। तो यहीं से देख लेंगे कितना ज़्यादा डिफरेंस है। यहाँ पे सब 37 लाख फॉर्म पड़े थे, जबकि देखिए 13 लाख बच्चे अब्सेंट हो जाते हैं। तो यहाँ से आपको जो बच्चे एग्जाम दिए हैं, पेपर दिए हैं, उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। यहाँ पे देखेंगे तो 15 अक्टूबर और 16 अक्टूबर को मिला के टोटल 4 शिफ्ट में पेपर हुए हैं। तो यहाँ पे देखेंगे किस शिफ्ट वालों को ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो यहाँ पे जो 15 अक्टूबर को पेपर हुआ है, तो यहाँ पे जो फर्स्ट शिफ्ट वाले बच्चे थे तो उनको कोई भी आइडिया नहीं था उस टाइम पे। तो यहाँ पे हो सकता है कि फर्स्ट शिफ्ट वाले बच्चों को ज़्यादा फ़ायदा हो, इससे बेनिफिट हो। उसके बाद फिर सेकेंड शिफ्ट वाला जो पेपर हुआ था तो इसका भी चारों शिफ्ट का मिला के जो डिफ़िकल्टी लेवल था वो कहा जा रहा है, जो एनालिसिस किया गया है तो वो इसका ज़्यादा माना जा रहा है, हार्ड माना जा रहा है सेकेंड शिफ्ट वाला। बाकी ये वाला जो पेपर था सेकेंड शिफ्ट में जो हुआ था 16 अक्टूबर को, तो ये भी बहुत ईजी था इन सब के मुकाबले में। तो यहाँ से देखेंगे तो ये इस वाले जो शिफ्ट में, पहले शिफ्ट में जो पेपर हुआ था 15 अक्टूबर को, इससे ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं तो हमारा आंसर की कब तक आएगा। तो आज शाम तक इसका आंसर की आ सकता है, फिर आप चेक करते रहेंगे वहाँ वेबसाइट पे जाके तो आपको मिल जाएगा। safe score की बात करते हैं तो अगर आप 75 प्लस गेन करते हैं तो ये आपका safe score होगा। बाकी जितना आप हाईएस्ट गेन कर सकते हैं तो आपका safe score होगा। वैकेंसी वाइज होते हैं स्कोर, तो यहाँ से इसको आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा गेन कर लें वही आपका safe score होगा। और अगर बात करें नॉर्मलाइजेशन की, तो आज तक कोई भी पेपर हुआ है अगर ज़्यादा शिफ्ट में हुआ है तो उसमें नॉर्मलाइजेशन होता ही है। अब यहाँ पे 4 शिफ्टों में पेपर हुए हैं तो नॉर्मलाइजेशन तो पक्की बात होनी ही है। जब पिछली बार हुआ था 2021 में तो 2 शिफ्ट में हुए थे पेपर, लेकिन तब भी, भी उसमें नॉर्मलाइजेशन हुआ था, तो इसमें भी नॉर्मलाइजेशन पक्का होगा, होना ही है। और अगर बात करें कट ऑफ जाने की, तो इस बार देख लें ये आया है, ये आयोग की तरफ से वेबसाइट पे जारी हुआ है, तो यहाँ पे आप देख लें कट ऑफ कितना है। तो जनरल का 60 से 65 अगर आपका है तो फिर आप सेफ जोन में हैं। ओबीसी का 58 से 62, ईडब्ल्यूएस का 58 से 62 और एससी अगर हैं तो उनका 55 से लेके 61 के बीच में होगा। एसटी का 50 से 55 और अगर फीमेल कैंडिडेट हैं तो उनका 58 से लेके 63। और उसके बाद फिर ये फैमिली जो फ्रीडम फाइटर फैमिली से बिलोंग करते हैं तो उनका 50 से 56 होगा, तब भी उनका हो जाएगा। और ये पीडब्ल्यूडी लिखा है जो डिफ़िकल्टी जो डिसेबल होते हैं कैंडिडेट, तो उनका 45 से 52 के बीच में अगर रहेगा तो भी वो सेफ जोन में रहेंगे। तो यहाँ पे आप देख लें ये सेफ जोन रहेगा जो कि ये कट ऑफ दिया गया है कैटेगरी वाइज, तो यहाँ पे ये हो जाएगा।
और लास्ट चीज़ देख लेते हैं तो पेट में आने वाली भर्ती कौन कौन सी है, जो आपकी 2023 में भर 2023 में होने वाली भर्तियां हैं कौन कौन सी हैं। तो ये वीडियो 2023 में आने वाला है, तो इसकी आप तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद जूनियर असिस्टेंट का आने वाला है, एएनएम, लेखपाल, पंचायत सचिव, उसके बाद फिर ये एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट, उसके बाद अदर और भी बहुत सारी ऐसी भर्तियां आने वाली हैं आपके पेट के अंतर्गत, और कानूनगो। तो ये छोटी सी UPSSSC PET की एनालिसिस वीडियो थी। आई होप आपको अच्छा लगा होगा ये सब जानकर। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। पढ़ते रहिए, मोटिवेटेड रहिए। Thank you so much.